जटपट दुकान, स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने ता बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की, खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान रुक करते हैं अपनी अगली बड़ी खबर की ओर बता दे, गेहु के रिकॉर्ड एक्सपोर्ट और कम हुए उत्पादर ने इसकी सरकारी खरीद घटा दी है पिछले साल के मुकाबले नियूतम समर्थर मूल यानी MSP पर खरीद काफी कम हो गई है रभी मार्केटिंग सीजन 2022-23 में 24 अपरेल तक 11 राज्यों से सिर्फ 136.093 लाग मिलिट्री टन गेहु की खरीद हो सकी है जबकि 2021-22 में 22 अपरेल तक 186.58 लाग मिलिट्री टन गेहु खरीदा जा चुका था कि पिछले साल और वरतमान सीजन दोनों में इसकी खरीद एक अपरेल से ही शुरू हुई थी गेहु की MSP के लाभारतियों की संक्या में लगबग 5.89 लाग की कमी भी आई है कहा जा रहा है कि किसानों को गेहु का MSP से बहुत अधिक दाम मिल रहा है लेकिन केंद स्वरकार की ओनलाइन मंडी इनाम पर एहसान नहीं दिखता है जादर तर राज्यों में गेहु का ओसत मुले 2,000 से 21,000 रुपे प्रती कुइंटल तक ही है गेहु का MSP इस साल 2015 रुपे प्रती कुइंटल है इस तरह MSP से बहुत जादा उच्छाल नहीं है इसी की तुलना सरसों से नहीं की जा सकती है जो MSP से 3,000 रुपे प्रती कुइंटल तक अधिक रेट पर बिक रहा है एक किसान नेता का कहना है कि रूस यूक्रेन यूद की वज़े से उनका गेहु एक्सपोर्ट एक करोन टन के पार होने वाला है ये अब तक का रिकॉर्ड है सरकार ने 11 करोन टन पैदरवार का अनुमान लगाए था लेकिन इसमें 60 लाग तन की कमी का अनुमान है इसलिए विपारियों ने लगबख MSP जितना दाम दे कर किसानों से गेहु खरीद कर स्टोर कर लिया है कुछ किसानों ने भी गेहु नहीं बेचा है उन्हें आगे अच्छा रेट मिलने की अभी संभावना उने दिख रही है साती भारतिय खाद निगम यानि की FCI के मताबिक इस साल सबसे अधिक करीब 89 लाग लिट्री टन गेहु की बिकरी पंजाब की किसानों ने की है यहां के 7,37,264 किसानों को गेहु की MSP के रूप में 17,955 करोड रुपे मिले है इस मामले में दूसरे नंबर पे हर्याना है जहां पर 2,82,424 ने 37,000,00 निट्री टन गेहु बेचा है यहां के किसानों को 7,504 करोड रुपे मिले है तीसरे नंबर पे मध्यप्रदेश है जहां पर 4,13,306 किसानों को यह 6,880 करोड रुपे मिला है तो बड़ी खबर में अभी बस इतना ही लेकिन और बड़ी अपडेट्स के लिए बने रहें मारके टाइम्स टीवी के साथ मुझे दीजे जाज़त तमशकार झाल झाल झाल